नमस्कार दोस्तों, Career with Ashutosh चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं आशुतोष श्रीवास्तव आप सभी के समक्ष एक नया वीडियो लेकर उपस्थित हुआ हूं, जो UPPSC की RO/ARO 2021 की प्रारंभिक परीक्षा के संबंध में है। आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों से गुजारिश करूंगा, कृपया वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं फर्दर वीडियो बनाने का मोटिवेशन प्राप्त कर सकूं। ठीक है दोस्तों, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें पता क्या करना है, पता ये करना है कि जो 5 दिसंबर को आरओ की परीक्षा हुई थी उसका कट ऑफ क्या जाएगा, उसका कट ऑफ क्या जा सकता है। दोस्तों, सभी लोग परीक्षार्थी जो पेपर देने के बाद तुरंत सब जिन्होंने उत्तर कुंजी कोचिंग सेंटर्स की वेबसाइट से मिलाई थी, सभी के मार्क्स 120, 125 के आसपास बन रहे थे जी और हिंदी के मिलाकर। लेकिन अभी हाल ही में UPPSC की उत्तर कुंजी भी जारी हो गई है, जिसके परिणाम स्वरूप ज़्यादातर छात्र जो मार्क्स प्राप्त कर रहे हैं उनके जीएस में लगभग 55 से 60 क्वेश्चन सही हो रहे हैं और हिंदी में 50 से 55 क्वेश्चन लगभग सही हो रहे हैं। तो इस प्रकार अगर दोनों को जोड़ दिया जाए तो जो कट ऑफ बन रही है वो 108 से लेकर 115 क्वेश्चन के आसपास बन सकती है। तो जो भी स्टूडेंट, मैं तो ये कहूँगा कि जिनके भी मार्क्स 105 क्वेश्चन जिनके सही हो रहे हैं जीएस और हिंदी के मार्क्स मिलाकर, वे सभी स्टूडेंट मेंस की तैयारी करें, क्योंकि 10 से 11 क्वेश्चन जो आयोग की उत्तर कुंजी है उसमें विवादित हैं, उस पर अभी फैसला होना बाकी है। वो रिवाइज्ड आंसर की आयोग क्या बनाता है उस पर निर्भर करेगा। इसीलिए ऐसे स्टूडेंट जिनके 105 प्लस माइनस 2 मार्क्स आ रहे हैं, क्वेश्चन सही हो रहे हैं, वो सभी लोग मेंस की तैयारी करें। और मेंस की तैयारी के संबंध में जो वीडियो है, स्ट्रेटजी वीडियो, कल मैं आप सभी लोगों को शाम के टाइम में प्रोवाइड कर दूंगा, जिसको आप रेफ़र कर सकते हैं मेंस की तैयारी के संबंध में। उस वीडियो में मुख्यतः हम लोग ये कवर करेंगे कि कौन सा टॉपिक किस बुक से रेफ़र किया जाए या किस मटेरियल से रेफ़र करना उचित होगा। ठीक है दोस्तों, तो अभी यही वीडियो समाप्त करते हैं। आज के लिए धन्यवाद।